क्या बिहार में फिर से कोई बड़ा खेल होने जा रहा है? क्या बिहार में फिर से किसी बड़े नेता की अंतरात्मा जाग रही है? क्या बिहार फिर से पूरे देश की राजनीति का केंद्र बनने जा रहा है? ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनके अभी के धुर विरोधी तेजस्वी यादव की करीब 8 महीने के बाद मुलाकात हुई है. करीब आधे घंटे तक बात भी हुई है और इस बातचीत में जो सामने निकलकर आ रहा है वो अभी तक तो बस इतना बरी है कि मुलाकात सूचना आयुक्त की नियुक्ति को लेकर हुई है. लेकिन क्या सच में बात सिर्फ इतनी ही है, या फिर बिहार की राजनीति में prashant kishor की सक्रियता और नीतीश कुमार की चुप्पी ने ऐसी संभावनाओं को जन्म दे दिया है जिससे इस मुलाकात में हुई खास बातचीत को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है? आज बात करेंगे विस्तार से. नमस्कार, मैं हूं अविनाश और आप देख रहे हैं Uncut. अगर आधिकारिक बयान को ही सच माने तो यह मुलाकात सिर्फ इस वजह से हुई है क्योंकि सरकार को सूचना आयुक्त की नियुक्ति करनी थी और सूचना आयुक्त की नियुक्ति के लिए जो कमेटी बनती है उसमें मुख्यमंत्री उस कमेटी के अध्यक्ष होते हैं. बाकी कमेटी में नेता प्रतिपक्ष के अलावा मंत्रिमंडल के भी सदस्य होते हैं. तो मुख्यमंत्री होने के नाते नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष होने के नाते तेजस्वी यादव ने मिलकर बिहार के सूचना आयुक्त की नियुक्ति कर दी है और कुछ दिनों में सरकार की ओर से उस नाम का आधिकारिक ऐलान भी हो ही जाएगा. लेकिन असल सवाल उस बातचीत का है जो सूचना आयुक्त की नियुक्ति से इतर हुई है और जिसका जिक्र तेजस्वी यादव ने पत्रकारों से भी किया है. पहले सुनिए कि तेजस्वी यादव ने कहा क्या है.
हाँ नहीं, हम लोग बात किए हैं शेड्यूल 9 पे। क्या बोला मुख्यमंत्री जी ने, कुछ आश्वासन दिया? अब मुख्यमंत्री जी तो कह रहे कोर्ट में है मामला, तो हम भी बोले कि भाई हम भी कोर्ट पहुंच गए, आप रखिए हम भी रखते हैं। अच्छे।
दरअसल तेजस्वी यादव जिस मामले का जिक्र कर रहे हैं और कोर्ट का हवाला दे रहे हैं वो बिहार की जातिगत जनगणना और उसके बाद आए आरक्षण का मसला है जो अदालत में है. असल में जब नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के साथ थे तो दोनों ने मिलकर बिहार में जातिगत जनगणना करवाई. हर कानूनी दांवपेच का जवाब देते हुए नीतीश सरकार ने जातिगत जनगणना का आंकड़ा भी जारी कर दिया और जब इन आंकड़ों के आधार पर लगा कि पिछड़े वर्ग की हिस्सेदारी कम है तो आरक्षण की सीमा बढ़ाकर 50% से 65% कर दी. नीतीश कुमार ने कैबिनेट से प्रस्ताव पास करवाया कि अभी तक बिहार में पिछड़ा और अति पिछड़ा को मिलाकर जो आरक्षण 30% का था उसे 43% किया जाएगा. अनुसूचित जाति को जो 16% का आरक्षण मिलता था उसे बढ़ाकर 20% किया जाएगा और अनुसूचित जनजाति को जो आरक्षण 1% का मिलता था उसे बढ़ाकर 2% कर दिया जाएगा। यानी कि कुल आरक्षण 65% का हो जाएगा. बाकी 10% का EWS का आरक्षण तो रहेगा ही रहेगा, यानी कि बिहार में कुल आरक्षण 75% होगा.
21 नवंबर 2023 को इस फैसले का गजट नोटिफिकेशन भी जारी हो गया, लेकिन 20 जून 2024 को पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस केवी चंद्रन की बेंच ने नीतीश कुमार के फैसले को खारिज कर दिया और आरक्षण पर रोक लगा दी। अब मामला कोर्ट में है और बिहार सरकार चाहती है कि इस मसले को संविधान की 9वीं अनुसूची में डाल दिया जाए। अगर ऐसा होता है तो फिर बिहार सरकार के फैसले की न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकेगी, यानी कि अदालत के हाथ बंध जाएंगे। तेजस्वी यादव ने जो कहा है उसका लब्बोलुआब तो यही है, लेकिन बात यहां खत्म नहीं होती है जहां तेजस्वी ने खत्म की है, बल्कि बात तो यहां से शुरू होती है, क्योंकि यही वो मसला है जिस पर बीजेपी के साथ सरकार चला रहे नीतीश कुमार ने तेजस्वी से मुलाकात के बाद गठबंधन तोड़ लिया था और महागठबंधन के मुख्यमंत्री बन गए थे। और अब एक बार फिर से इसी मसले पर नीतीश तेजस्वी की बात हुई है, तो कहीं ये बात आगे न बढ़ जाए, क्योंकि अब बिहार विधानसभा के चुनाव में करीब एक साल का ही वक्त बचा है और इस वक्त में prashant kishor के तौर पर एक ऐसा नेता एक्टिव है जिसके निशाने पर तो अभी तेजस्वी यादव ही हैं, लेकिन नीतीश भी पीके के कोप से कभी अछूते नहीं रहे हैं। जब जब नीतीश कुमार ने पलटी मारी है, पीके हमलावर रहे हैं और वो तो यहां तक कह चुके हैं कि अब नीतीश कुमार की राजनीति खत्म हो गई है। हालांकि जब जब किसी ने नीतीश के खत्म होने की बात की है, वो धूल झाड़कर खड़े हो गए हैं और बताते गए हैं कि अभी बिहार में तो नीतीश कुमार के बिना किसी की भी राजनीति नहीं चल सकती है, चाहे वो बीजेपी हो या फिर आरजेडी। लिहाजा लोकसभा चुनाव में बिहार में सबसे बड़ी पार्टी बन चुके नीतीश कुमार विधानसभा चुनाव में भी कम से कम इस हैसियत में तो आना ही चाहते हैं कि उनके विधायकों के संख्या बल के आधार पर न तो बीजेपी उन्हें आंख दिखा सके और न ही आरजेडी। लिहाजा अभी नीतीश कुमार शायद ये तय करने में लगे हैं कि किसके साथ उनकी जेडीयू का गठजोड़ उनकी पार्टी को कम से कम 80 सीटों तक पहुंचा देगा। और जिस दिन नीतीश कुमार नतीजे पर पहुंच जाएंगे, सारी बातें खत्म हो जाएंगी। लेकिन जब तक नीतीश कुमार चुप्पी अख्तियार किए हुए हैं और खास तौर से आरजेडी के खिलाफ कुछ भी खुलकर नहीं बोल रहे हैं, और जब तक तेजस्वी यादव भी जेडीयू और खास तौर से नीतीश कुमार पर उतने तीखे हमले नहीं कर रहे हैं, तब तक बिहार में नई संभावनाओं के द्वार तो खुले ही हुए हैं और हालिया मुलाकात इस बात का संकेत भी देती है। आखिर यूं ही थोड़े ही उस सियासी जुमले को अब भी घिसा जाता है कि राजनीति संभावनाओं का खेल है और राजनीति में कोई स्थायी दोस्त या दुश्मन नहीं होता है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ। देखते रहिए Uncut. शुक्रिया।